वर्ष 2021 में सिनेमा के पर्दे पर एक बहुत शानदार फ़िल्म आई थी। नाम शायद आपको याद ही होगा, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, हम बता देते हैं। सलमान खान प्रोडक्शन के तहत बनी इस फ़िल्म का नाम है कागज़ है। इस फ़िल्म में पंकज त्रिपाठी ने मुख्य किरदार निभाया है। फ़िल्म को सलमान खान फिल्म्स और the Satish Kaushik entertainment production के बैनर तले बनाया गया था। फ़िल्म में पंकज त्रिपाठी, मोनल गज्जर और अमर उपाध्याय मुख्य भूमिका में हैं। फ़िल्म की कहानी यूपी के आजमगढ़ के अमीलो मुबारकपुर के छोटे से गाँव के किसान लाल बिहारी के जीवन पर आधारित है। इस फ़िल्म में दिखाया गया है कि कैसे पंकज त्रिपाठी को खुद के ज़िंदा होने का सबूत देने के लिए सरकार के सामने पापड़ बेलने पड़े हैं। आखिर में ये केस कोर्ट में जाता है। इतना ही नहीं, पंकज त्रिपाठी इस फ़िल्म में कागज़ में मर चुके लोगों का एक संघर्ष समिति तक बना लेते हैं। लेकिन आज जो हम आपको कहानी बताने जा रहे हैं, वो किसी फ़िल्म की कहानी नहीं है, बल्कि रियल लाइफ की कहानी है। क्या है पूरा मामला, चलिए आपको विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दरअसल मामला वैशाली ज़िले के लालगंज नगर परिषद क्षेत्र के अगरपुर बर बन्ना वार्ड नंबर 12 के रहने वाले हैं। बुज़ुर्ग का नाम रामनाथ शर्मा, पिता स्वर्गीय राम परीक्षण शर्मा है। बुज़ुर्ग ने जिला अधिकारी के पास पहुंचकर अपने जीवित होने की बात कही है। DM को दिए गए आवेदन में बुज़ुर्ग रामनाथ शर्मा ने कहा है कि वे जीवित हैं, स्थानीय निवासी हैं। वे वर्तमान में रेलवे से रिटायर्ड होकर पश्चिम बंगाल के खड़गपुर में रह रहे हैं। बुज़ुर्ग का कहना है कि उनके सगे भाई शंभुनाथ शर्मा, भतीजा अजय कुमार शर्मा और अन्य लोगों ने साजिश करके सरकारी फ़ाइल में उन्हें मृत घोषित कर दिया है। बुज़ुर्ग ने बताया है कि लालगंज नगर पालिका के कर्मचारी से मिली भगत करके उनकी संपत्ति को हड़पने के लिए उनके परिजनों ने मृत्यु प्रमाण पत्र भी बनवा लिया है। बुज़ुर्ग रामनाथ ने अपने जीवित होने का प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, पैन कार्ड और रेलवे के कागज DM को सौंपा है। उन्होंने दिनांक पाँच आठ उन्नीस सौ अठहत्तर से इकतीस बारह दो हज़ार तेरह तक नौकरी में रहने का प्रमाण पत्र भी दिया है। बुज़ुर्ग ने बताया है कि वे 2013 में रेलवे विभाग से रिटायर्ड हुए, अब पेंशन पा रहे हैं और खड़गपुर में रहते हैं। बुज़ुर्ग रामनाथ शर्मा ने अपने भतीजे अजय कुमार शर्मा पर आरोप लगाया है कि उसी ने उन्हें सरकारी फाइलों में मृत घोषित करवा दिया है। उन्होंने कहा है कि उनके भतीजे उन्हें मृत बताकर उनके हिस्से की ज़मीन बेच रहे थे। मामला तूल पकड़ने के बाद रामनाथ शर्मा ने खुद ही सीओ और DM के पास जाकर अपने जीवित होने का प्रमाण पत्र पेश किया। रामनाथ शर्मा ने आरोपियों के खिलाफ कोर्ट में मुकदमा दर्ज कराने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि वे जीवित और स्वस्थ हैं, फिर भी उन्हें अपने जीवित होने का प्रमाण पत्र देना पड़ रहा है।
अब जरा सोचिए कि चंद दौलत के लिए लोग क्या से क्या कर दे रहे हैं। हालाँकि इस घटना पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा।